इस समय अभी हम पहुंचे हैं भिंड जिले में सीबीएसई भिंड में सीबीएसई का रिजल्ट आ गया जिसमें हमारे भिंड जिले के टॉप में दीप सिंह भदौरिया ने किया है। इनसे हम बात करेंगे आखिर भिंड में इस सफलता की श्रेणी किसको श्रेय देंगे। पहले ये बताइए आपका नाम क्या है?
मेरा नाम दीप सिंह भदौरिया।
भदौरिया जी, दीप सिंह भदौरिया जी, आपने जो भिंड में सीबीएसई में प्रथम स्थान प्राप्त किया है, क्या रहा इससे, कैसे किसको श्रेय देने वाले हैं आप?
जी, मैं इसका श्रेय अपने टीचर्स को दूँगा, मेरे जो पिताजी हैं मतलब माताजी उनको दूँगा और सब और मेरे जो भाई हैं उनको भी दूँगा, उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया।
क्या कहेंगे आगे आप इस पढ़ाई का संघर्ष मतलब किस तरह आपने किया शुरुआत, कहाँ
पढ़ाई जी, डेली मैं पाँच छः घंटे पढ़ता था। शुरुआत से ही मेरी आदत रही मैं पाँच छः घंटे पढ़ता था और जो भी पढ़ता था लगातार मतलब पढ़ना है, कभी बीच में ब्रेक नहीं करना चाहिए पढ़ाई को।
भिंड में कहाँ के रहने वाले आप?
जी, मैं भिंड में भदौरिया नगर लाहौर रोड का रहने वाला हूँ।
अच्छा, कितने कितने घंटे मतलब आपने शुरुआत से पढ़ाई की है जो कि यहाँ तक?
जी, जैसे मैंने कहा मैंने पाँच छः घंटे पढ़ाई की केवल बस।
नहीं, इससे पहले आपने जो लगातार टेंथ में ही पास किया हुआ, ट्वेल्थ में क्या रहा है टेंथ में?
हाँ जी। टेंथ में मेरी 95.8 परसेंट थी, तब भी मैं इतने पाँच छः ही घंटे पढ़ता था।
कितने अंक प्राप्त किए आपने?
अभी अभी मैंने ट्वेल्थ में 97.4 परसेंट प्राप्त किए।
आगे क्या क्या, क्या करने वाले तैयारी?
जी, आगे मैं यूपीएससी की तैयारी करूँगा।
यूपीएससी तैयारी करेंगे करने वाले हैं।
हाँ हाँ।
अच्छा, क्या बनने की इच्छा जाहिर कर रहे हैं?
जी, मैं IAS की पोजीशन प्राप्त करना चाहता हूँ।
IAS की पोजीशन प्राप्त करना चाहते हैं।
हाँ जी।
अच्छा, आपके स्कूल की पढ़ाई क्या रही, इनका क्या स्तर रहा है स्कूल की पढ़ाई का लेकर?
जी, स्कूल में जो टीचर्स हैं वो डेली पढ़ाते थे और फिर उससे भी ज़रूरी है टेस्ट लेना, तो टेस्ट मंथली बेसिस पर हमेशा हुआ करते थे और लास्ट में बहुत सारी प्रैक्टिस भी।
कौन सा सब्जेक्ट आपका फेवरेट रहा है?
मेरा फेवरेट सब्जेक्ट केमिस्ट्री।
केमिस्ट्री रहा है।
हाँ।
तो आपके इस समय इसके बाद अभी हमारे इनके जो पिताजी हैं उनसे भी हम चर्चा करेंगे। आखिर अपने जो भिंड में जो अपने बच्चा ने आप, आपके लिए प्रथम स्थान प्राप्त किया, कैसा आप महसूस कर रहे हैं?
हमको बहुत अच्छा लग रहा है सर आप लोगों की वो है और स्कूल में जो टीचर हैं उनकी बहुत मतलब कर्मठशील उनका प्रयत्न रहा इसको पढ़ाने में।
क्या करते थे आप, क्या करते हैं,
मैं तो प्राइवेट जॉब करता हूँ।
क्या काम करते हैं?
वो अपना जो कैटरिंग लाइन का है ना उसमें काम करते
कैटरिंग लाइन का ये बच्चा आपका अगर भविष्य में IAS बनने की इच्छा जाहिर कर रहा है, कैसे तैयारी कराएंगे आप इसकी?
पढ़ाएँगे उसको कोशिश करेंगे।
अच्छा, कोशिश करेंगे।
हाँ।
ये कितने कितने घंटा घर पे पढ़ता था?
पाँच छः घंटा घर पे पढ़ता था और स्कूल में भी आता था कोचिंग पे भी चला जाता था पढ़ने के लिए।
यानी घर पे खेलने का समय वक्त वगैरह?
नहीं खेलता नहीं था ये पढ़ने ही में व्यस्त रहता था।
क्या कहता है भविष्य में क्या बनने की इच्छा जाहिर किया, कभी शेयर किया आप लोगों को?
भविष्य में क्या उसको जो आगे उसको पढ़ाई के तौर पे जो भी उसका श्रेय रहेगा। हाँ।
तो ये है हमारे भिंड के दीप सिंह जी, जो कि भिंड में इन्होंने सीबीएसई में प्रथम स्थान प्राप्त करके भिंड का नाम रोशन किया है।